भले ही सुशील कुमार पर यह आरोप है कि उन्होंने किसी की जान ली है, लेकिन अभी तक ये आरोप सिद्ध नहीं हुआ है, यानी कि वो आरोपी साबित नहीं हुए हैं, जिसकी वजह से वो न्यायिक हिरासत में है। लेकिन मेडिकल जांच उनकी की जाती है, डॉक्टरों की और सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में है। उनके आसपास हमेशा ही चार से पाँच पुलिसकर्मी मौजूद रहते हैं ताकि उन पर कोई हमला ना हो। लेकिन डॉक्टरों के कुछ फैसले लिए जाने हैं दोस्तों सुशील कुमार पर, क्योंकि ये लगातार खबरें सामने आ रही है कि सुशील कुमार को अपना हाई प्रोटीन वाला डाइट खाना चाहिए ताकि उसका पहलवान शरीर एकदम हष्ट पुष्ट रहे, ताकि अगर वो जेल के बाहर भी आए तो उसका शरीर मेंटेन रहे, ना कि जेल के अंदर उसका शरीर घट जाए। क्योंकि जो कैटेगरी लड़ते हैं पहलवान, वो जैसे 74 कैटेगरी हो गई, 100 केजी कैटेगरी हो गई, तो वो अपने वेट के हिसाब से कैटेगरी में लड़ते हैं, तो उनका वेट बहुत मैटर करता है। अब आठ से दस रोटी तो सुशील कुमार बाहर शायद एक ही बारी में खा लेते होंगे, लेकिन जेल के अंदर आठ से दस रोटी पूरे दिन भर में मिलती है। तो ये कुछ बड़ी खबरें हैं। लेकिन जेल प्रशासन के कुछ अधिकारियों का जो बयान सामने आया है, सूत्रों के मुताबिक उन्होंने ये कहा है कि उनको खाना सिर्फ तब मिल सकता है जब पुलिस या फिर कोर्ट या फिर डॉक्टर उन पर फैसला ले। अभी सुशील कुमार जेल के अंदर ही क्वारंटाइन है, चौदह दिनों की न्यायिक हिरासत है सूत्रों के मुताबिक। अब चौदह दिन का ही क्वारंटाइन होता है, करीब सात दिन का कर दिया हो वो बात अलग है, लेकिन चौदह दिन का अगर क्वारंटाइन है तो उनको एक अलग सेल में रखा गया है और डॉक्टर ही उन पर फैसला ले सकते हैं, क्योंकि अधिकारियों ने साफ कह दिया है कि अगर किसी कैदी की हालत बिगड़ती है तो उसको कितनी डाइट देनी है ये फैसला डॉक्टरों के हाथ में होता है। अगर सुशील कुमार की हालत बिगड़ती है और डॉक्टर उसकी चेकअप करते हैं, यानी उसकी जांच करते हैं और उनको कुछ अलग ही मिलता है, तो डॉक्टर ये फैसला लेंगे कि उसकी डाइट बढ़ानी है या नहीं बढ़ानी। तो सुशील कुमार के लिए बहुत बड़ी मुसीबत है, क्योंकि आठ से दस रोटी एक नॉर्मल इंसान के लिए काफ़ी होती है, जिससे उसका शरीर एकदम हष्ट-पुष्ट रहता है, यानी कि एकदम हरा भरा रहता है। लेकिन सुशील कुमार को हाई प्रोटीन डाइट चाहिए, जिसकी वजह से डॉक्टर अगर ये फैसला ले दें कि सुशील कुमार को ये डाइट प्रोवाइड करा दो तो सुशील कुमार को मिल जाएगी। यानी डॉक्टरों का फैसला इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो ऐसे में डॉक्टरों का क्या विचार मत होगा, उनका तो यही कहना है कि हर कैदी को हर कैदी की तरह ही ट्रीट करना चाहिए। अगर किसी कैदी को अलग तरीके से ट्रीट करते हैं, वीआईपी तरीके से ट्रीटमेंट मिलती है, तो ये तो उसके साथ नाइंसाफ़ी होगी बाकी कैदियों के साथ। अब एक जेल के अंदर जहां पर वो हैं सुशील कुमार, वहां पर सूत्रों के मुताबिक सोलह हज़ार से ज़्यादा कैदी हैं, तो ऐसे में हर कैदी के लिए कुछ ना कुछ अलग करना पड़ेगा। तो डॉक्टरों का फैसला और कोर्ट का फैसला इन सब मामलों में बहुत अहम रहेगा। और सुशील की हालत पर लगातार पुलिस, डॉक्टर सबकी निगरानी रहती है जेल के अंदर, ऐसी खबरें आ रही हैं। Next9sports की रिपोर्ट।